UTTAR PRADESH सरकार में कैबिनेट मंत्री Anil Rajbhar जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, बातचीत करते हैं। सर, ढेरों शुभकामनाएं मंत्री बनने के लिए।
बहुत धन्यवाद आपकी पूरी टीम का भी और आपके जितने भी सम्मानित दर्शक हैं उनका भी।
सर, किस तरह से जिम्मेदारी निभाएंगे, चूंकि 100 दिन का एजेंडा दिया गया है, उसके बाद 6 महीने के एजेंडे की भी बात चल रही है, ऐसे में सबसे पहले जो काम किया जाएगा वो क्या होगा?
नहीं, पिछली बार भी आपने देखा होगा कि योगी जी की सरकार ने 100 दिन, फिर 6 महीना, फिर साल भर ऐसे एक लक्ष्य निर्धारित करके हम सब लोगों ने काम किया और परिणाम सबके सामने है। इस बार भी लोक संकल्प पत्र को आधार बनाकर कार्य योजना बनी है, उस पर हम सब लोग मिलजुल कर काम करेंगे। आगे निश्चित तौर पर ही बड़े सार्थक परिणाम आएंगे और जनता की सेवा भी हो सकेगी। पिछले जो सरकार चली है उसी तर्ज पर ये सरकार भी चलनी है। तो पूरा मंत्रिमंडल, हमारे सभी अधिकारीगण, हमारी पार्टी भी, हम सब लोग मिलकर जनता की सेवा में क्या बेहतर से बेहतर कर सकते हैं, कैसे UTTAR PRADESH को देश का नंबर वन, वन प्रदेश बना सकते हैं, इस पर हम सब लोग संगठित होकर काम करेंगे। और निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि UTTAR PRADESH देश का नंबर 1 प्रदेश बनेगा।
सर, इसके साथ ही कि जो मंत्रालय आपको दिया गया है वो स्वामी प्रसाद मौर्य के पास हुआ करता था, जो समाजवादी पार्टी में चले गए हैं। ऐसे में जब आप, अ, फाइल देख रहे हैं, खंगाल रहे हैं, तो क्या लगता है कि उन्होंने 5 सालों में, अ, जो मंत्रालय उनके पास था उन्होंने काम किया है?
नहीं, अ, मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हम सब लोगों ने काम किया, सबने ही काम किया। मुख्यमंत्री जी की छत्रछाया, छत्रछाया, उनका मार्गदर्शन, उनकी लीडरशिप में हम सब लोग काम कर रहे थे। व्यक्तिगत आदमी का विरोधाभास हो सकता है, लोग स्वतंत्र हैं, कहीं भी आ जा सकते हैं, वो हमारे न काम का आधार बन सकता है, न हमारे भविष्य की रणनीति का हिस्सा बन सकता है। हम लोग उसी रास्ते पर चलेंगे जिस रास्ते पर पीछे 5 साल सरकार चली है। कैसे जो मैन पावर है UTTAR PRADESH के अंदर, उसको हम कैसे प्रदेश के सदुपयोग में उसका इस्तेमाल करें, उसके UTTAR PRADESH के विकास में हम उसका कैसे इस्तेमाल करें, हमारा मैन पावर जो प्रदेश के बाहर जाता है उसको कैसे हम यूपी में रोकें, जो हमारे बेरोजगार नौजवान हैं उनके लिए रोजगार का सृजन कैसे करें, इस पर हम लोग रात दिन काम कर रहे हैं।
और आने वाले दिनों में आप सब लोगों को इसके परिणाम भी दिखाई देंगे।
सर, इसके साथ ही एमएलसी चुनाव के नतीजे कल आए हैं, जिस तरह से बीजेपी ने जीत दर्ज की है और समाजवादी पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया है, 2024 सामने है, किस तरह से देख रहे हैं UTTAR PRADESH में क्या माहौल लग रहा है?
देखिए, ये बात तो बहुत पहले लोगों को समझनी चाहिए, लेकिन विपक्ष कहीं न कहीं भ्रम की स्थिति में बना रहा। अब आके उन लोगों को समझ में आ रहा है, लोग अपने अस्तित्व को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो चाहे सामान्य जनता हो, उनका अटूट भरोसा और विश्वास पूज्य मोदी जी के साथ है। और आज यकीन अगर देश में किसी लीडर पर, किसी नेता पर जनता करती है तो वो पूज्य मोदी जी हैं, जिनकी बात का भरोसा लोगों को है। और विधान परिषद के जो चुनाव हैं उसके जो परिणाम हैं, ये हम लोगों को पहले ही पता था। पंचायतों को जिस तरह से मजबूत किया मोदी जी ने, UTTAR PRADESH के अंदर हमारी सरकार ने, योगी जी की सरकार ने जिस तरह से मजबूत किया, पूरी तरीके से तस्वीर गांव की बदल रही है। लोग तुलनात्मक समीक्षा कर रहे हैं, पहले की सरकारों में उनको किस तरह से संसाधन दिया जाता था, किस तरह से बजट की व्यवस्था होती थी, किस तरह से भ्रष्टाचार होता था, किस तरह से हमारे सम्मानित प्रधान क्षेत्र पंचायत के सदस्य, हमारा जो जिला पंचायत का बोर्ड है वो किस तरह से प्रभावित होता था, ये सब कुछ लोगों ने देखा। और 17 के बाद जो परिवर्तन आया उसको भी लोगों ने देखा, 2014 के बाद जो परिवर्तन आया उसको भी लोगों ने देखा। तो पंचायत जो प्रतिनिधि हैं वो पूरी तरीके से चाहते थे। और UTTAR PRADESH की अगर बात करें तो एक और चीज़ थी, परिषद में अभी हमारा बहुमत नहीं था, तो जो हमारे जनप्रतिनिधि हैं, पंचायत के प्रतिनिधि खास तौर पे, उन लोगों ने ये तय कर लिया था पहले दिन से ही कि परिषद में भी भाजपा का बहुमत होना चाहिए। क्योंकि पीछे पाँच साल हम लोगों को कितनी परेशानी परिषद में हुई आप सब लोगों ने देखा, किस तरह से UTTAR PRADESH के विकास को बाधित करने का कुत्सित प्रयास विपक्ष ने किया, नकारात्मक प्रयास जिस तरह से उन लोगों ने किया, उसकी वजह से भी चीज़ें प्रभावित हुई। तो जो पंचायत प्रतिनिधि हैं वो पूरी तरीके से संकल्पित थे कि विधान परिषद में भी भाजपा की बहुमत का बहुमत होना चाहिए ताकि UTTAR PRADESH के विकास में किसी प्रकार की कोई बाधा न आने पाए।
सर, एक तरफ प्रचंड जीत, लेकिन वाराणसी हार गए, इसकी क्या वजह रही?
कोई बात नहीं है, इस तरह की चीज़ों को भी हम लोग देखते हैं, अगर कहीं कुछ कमी है तो उसको भी हम लोग आगे देखेंगे, उसको दूर करेंगे।
बहुत शुक्रिया। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि UTTAR PRADESH को उत्तम प्रदेश बनाना है और तेजी से जनता के हितों के लिए काम करना है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।